वैसे तो छोले चना बनाने के लिए ढेरों मसाले डालना पड़ता है, गरम मसाला, धनिया पाउडर, सब <laughs> मतलब chole masala. तो क्या आपने कभी Sirf Ek Masala Se Chole Chana बनाने की कोशिश की है? तो चलो आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी chole chana, वो भी Sirf Ek मसाले से। तो इसके लिए बस एक पैन में दो बड़े चम्मच तेल डालना है। जैसे तेल गर्म हो जाए तो जीरा डाल देना। जीरा जैसे ही तड़कने लगे तो बस एक प्याज को, बड़ा सा प्याज का लिया है मैंने, और उसको काट के डाल देना। मैंने ऐसे पतली स्लाइस की है, आप चाहे तो एकदम बारीक भी काट सकते हैं, मतलब आप अपने हिसाब से कैसे भी इसको काट सकते हैं। और अब बस प्याज को भूनना है। जैसे प्याज सॉफ्ट हो जाए तो फिर उस पर डाल देना है लहसुन दो तीन, बिल्कुल ऐसे बारीक काट लो चाहो तो, और हरी मिर्ची भी डाल देना है, ठीक है। मतलब आपको जितना तीखा खाना उसके हिसाब से दो तीन। और इन सबको अच्छे से भून लेना। जैसे प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए तो बस इस पर दो टमाटर काट के डाल देना। और अब टमाटर को एकदम अच्छे से पकाना है, मतलब बिल्कुल मैश हो जाए तब तक पकाना है। और नमक डाल देना जिससे टमाटर गल जाए जल्दी से। और नमक डालना है अपने स्वाद के हिसाब से, आपको जितना नमक खाना है उसके हिसाब से डाल, ठीक है। अब टमाटर को एकदम से बढ़िया पका लेंगे। जैसे टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा तो इसको थोड़ा मैश कर लेंगे। और यार आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। वाकई में बहुत टेस्टी था, तो आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं Sirf Ek मसाला डाल के, ठीक है। तो अब मसाले की बारी आ गई। तो बस मैंने एक मैगी मसाला डाला, सिर्फ एक पैकेट मैगी मसाला डालना है, ठीक है। और वैसे मैगी मसाले में तो सारे ही मसाले मिक्स होते हैं, तो यही बात है कि एक मसाले से भी आप chole chana बना सकते हो, भी एकदम टेस्टी। तो बस मसाले को डाल के दो तीन मिनट तक अच्छे से पका लेना है। जैसे ही मसालों से तेल छोड़ने लगेगा, मतलब मसाला पक गया है, तो बस हो गया। अब इसके बाद डालेंगे इस पर आलू। तो मैंने दो आलू लिए हैं, उबला हुआ आलू लिया है मैंने, और इनको ऐसे पीस में काट लिया छोटे छोटे टुकड़े में। अब इसके बाद मसालों को आलू में मिक्स करेंगे एक मिनट के लिए, ठीक है, पकाएंगे थोड़ा सा। इसके बाद इस पे डालेंगे छोले। तो मैंने एक कटोरी छोले लिए। पहले मैंने छोले को अच्छे से उबाल लिया था, तो आप लोग भी छोले को उबाल लेना और फिर एक डाल देना। इसके बाद अब सबको मिक्स करेंगे, तो तब छोले मसाले सब एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो जाए तब तक इनको चलाना और गैस को मीडियम ही रखना है, तेज़ नहीं करना है, तो मीडियम फ्लेम में रखना है। और जैसे मिक्स हो जाए तो बस इसको ढक के तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे, मतलब सारे मसाले एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो जाए और छोले भी अच्छे से पक जाए तब तक इसको पकाना है। तो देखिए अच्छे से पक गया है। अब इस पर थोड़ा सा घी या बटर डालेंगे, क्योंकि घी और बटर का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो बस मैंने इस पर एक चम्मच घी डाला है और घी डाल के इसको मिक्स कर लेंगे, ठीक है। और गैस को बंद कर देना है। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे ही सब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम इसको ढक देंगे मैं। तो यार वाकई में बहुत टेस्टी था, मैंने तो बनाया था, आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। बस ढक के दो मिनट के लिए छोड़ देना, जिससे घी अच्छे से इसका टेस्ट आ जाए पूरे में। बस हो गया। अब एक कटोरे में निकालो और आराम से खाओ। तो ठीक है, बनाओ खाओ मज़े करो, सब्सक्राइब भी कर देना। बाय।